हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को कक्षा दस अर्धवार्षिक परीक्षा का अंग्रेजी का पेपर आप सभी को हल कराने वाले हैं। इस पेपर में आप सभी को संपूर्ण पेपर हल कराएंगे। इसमें आपको बहुविकल्पी के साथ साथ आपको यहाँ पे जो आपसे नरेशन के और एक्टिव पैसिव के सभी प्रश्नों को आपको कराएंगे। तो वीडियो को आप एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। ये पेपर आपके प्रत्येक स्कूलों में पूछा जा रहा है। तो ये पेपर अभी तक एक स्कूल में आ चुका है, तो इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर देखें। चलिए यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका जो पूर्णांक रहेगा अंग्रेजी का पेपर का सत्तर नंबर का रहने वाला है और जो आपको समय मिलेगा तीन घंटा का मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं। ये इंस्ट्रक्शन देखिए क्या है आपका है कि this question paper is divided into two section A और बी, दो यानी कि दो भागों में आपका ये पेपर बटा है। सेक्शन ए जो है इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसे आप एमसीक्यू कहते हैं, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा जिसे आ, जिसका आंसर आपको ओएमआर सीट पर देना रहता है। अगला है कि सेक्शन जो बी होता है, इस सेक्शन बी में आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप आंसर आता है, जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पर इसका आंसर लिखना रहता है। अगला निर्देश दिया है आपका कि ऑल क्वेश्चन आर कंपलसरी, यानी सभी क्वेश्चन आपको करना अनिवार्य है। देखिए छात्र एक सेकेंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छे तरीका से बहुत सिंपल भाषा में इस पेपर का आपको हल बताने वाले हैं। ठीक है, देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है सेक्शन ए, जिसमें आपको बीस बहुविकल्पी प्रश्न बीस नंबर के रहेंगे। पहला प्रश्न देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि which crop was growing on Lencho's field, यानी कि जो लेंचो का जो मैदान था, लेंचो का जो खेत था, उसमें वो कौन सा फसल उगाया था। ऑप्शन है corn, barley, rice, none of the above. तो आप सभी को पता है कि लेंचो जो है अपने खेत में कॉर्न उगाया था। कॉर्न मतलब होता है भुट्टा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही होगा। और इस कॉर्न का मतलब याद रखिएगा आप लोग, क्या होता है? भुट्टा होता है। यानी कि लेंचो अपने खेत में कौन से फसल उगाया था? तो कॉर्न उगाया था। ठीक है, भुट्टा होता है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, how much money did Lencho ask for, यानी कि लेंचो ने कितने रुपए के लिए पूछा था। तो आप सभी को पता है कि सौ पैसे के लिए पूछा था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि how is the poet, यहाँ पे पोएट होना चाहिए, of the poem fire and ice, यानी इसका कहने का मतलब है कि जो फायर एंड आइस है इस पोएम के लेखक कौन है, यानी कि कवि कौन है, यानी कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं, लेस्ली नोरिस है। यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, आप सभी को पता है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है फायर एंड आइस लिखे हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप इसे याद भी रखिएगा कि फायर एंड आइस किसने लिखा है, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखा है।
अगला प्रश्न कि which party did Mandela join, यानी कि जो मंडेला है वो कौन से पार्टी को ज्वाइन की थी। तो आप बुक पढ़े होंगे तो आपको इसका आंसर आपको तुरंत आ जाएगा कि मंडेला ने कौन से पार्टी ज्वाइन किए थे। तो देखिए अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस या Indian National Congress, National African Party, he did not join any party, यानी वो किसी भी पार्टी को ज्वाइन नहीं की थी। तो मंडेला आप सभी को पता है कि मंडेला अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मंडेला किस पार्टी को ज्वाइन की थी? तो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन की थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए आप कि who is the poet of poem a tiger in the zoo, यानी a tiger in the zoo के लेखक कौन है, यानी कि a tiger in the zoo जो होता है इसको किसने लिखा है, ठीक है। तो देखिए इसको किसने लिखा है, तो लेस्ली नॉरिस ने लिखा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। A tiger in the zoo किसने लिखा है, तो लेस्ली नॉरिस ने। अगला प्रश्न देखिए, according to Mandela what comes naturally, यानी कि मंडेला के अनुसार नेचुरल क्या, नेचुरल में क्या है, हेट है, लव है, करेज है या फियर है। तो आप मंडेला के ये चैप्टर खूब बढ़िया से पढ़े होंगे आप लोग। इसमें क्या दिया है शब्द में, हेट। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल जो है इस देखिए क्या है, which plan was the author flying, यानी कि जो ऑथर है, जो कवि है, ठीक है, ये फ्लाइंग क्या प्लान बना रहा था। तो Boeing 47, Dakota, MiG 29, none of the above. तो आप सभी को इस प्रश्न का सही जवाब पता होगा, डकोटा। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, where were Baker's specially found in India, ठीक है, तो जो आपका Baker's special found in India यानी भारत में जो बेकर्स स्पेशल कहाँ पे पाया जाता है, इसका अर्थ हो जाएगा कि बेकर्स स्पेशली जो है भारत में कहाँ पे पाया जाता है। तो ऑप्शन देखिए, आसाम में, गोवा में, कर्नाटक में या ऑल ऑफ द एबव। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि भारत में जो गोवा राज्य है वहाँ बेकर्स के स्पेशल फंड पाए जाते हैं। स्पेशली कहाँ पे पाया जाता है, बेकर्स जो होता है वो पाया जाता है आपका गोवा में पाया जाता है, ठीक है। अगला देखिए, in which state of India is Coorg situated, यानी इसका मतलब हुआ कि जो कुर्ग है वह भारत में कहाँ पर स्थित है, यानी कुर्ग के बारे में बताना है कि कुर्ग कहाँ पे स्थित है। अब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको इसके बारे में पता होगा, यदि पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, नहीं पता है तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए। ऑप्शन है गोवा में, कर्नाटका में, केरला में या तमिलनाडु में? देखिए जो कुर्ग है आपका, ये कुर्ग आपका कहाँ पे है? तो ये है आपका कर्नाटक में। कहाँ पे है? आप इस प्रश्न को याद रखिएगा कि कुर्ग कहाँ पे है, तो कर्नाटक में है। अगला प्रश्न देखिए, tea was first drunk in China in, यानी कहने का मतलब यहाँ पे है कि चाइना में जो फर्स्ट जो ड्रंक टी था कब बना था? अब ऑप्शन है सत्ताईस सौ बीसी, दो हज़ार बीसी, तेईस सौ बीसी या इकतीस सौ बीसी। देखिए सत्ताईस सौ के नियर अबाउट था, तो इसका कितना हो जाएगा सही जवाब? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, मिसेज पम्फ्रीज वास, तो मिसेज जो पम्फ्री थी वह क्या थी? आप सभी को चैप्टर पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो देखिए आपको बताते हैं, इसे याद रखिएगा कि मिस्टर पम्फ्रीज जो थी ये क्या थी? पुअर लेडी, एक सेल्फी लेडी थी, एक जेंटल लेडी या रिच लेडी। यानी कि जो मिस्टर मिसेज पम्फ्रीज थी एक रिच यानी कि धनी लेडी थी। कौन सी थी? धनी लेडी। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा और इसे आप जरूर याद रखिए। अगला देखिए प्रश्न आप, अगला देखिए आप, हु वाज ट्रिकी, यानी ट्रिकी कौन थी? अब ट्रिकी के बारे में आप सभी को पता है कि ट्रिकी कौन था। तो ट्रिकी क्या था? एक, एक कुत्ते का नाम था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? ए डॉग। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा कि ट्रिकी जो किसका नाम था? एक डॉग यानी कुत्ता था। अगला देखिए, Horace Danby was fond of, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा? Watching movies, going to public park या reading rare and expensive book, listening music. तो होरेस डैनबाई वाज फॉन्ड क्या पाया गया था? ये पाया गया था reading rare and expensive book. तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर का, Horace Danby did the job, यानी कौन से जॉब कर रहा था? मेकिंग टॉयज का था, राइटिंग बुक्स का था, या मेकिंग लॉक्स का था, या मेकिंग ज्वेलरी का था। यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। Horace Danby did the job of the making locks, याद रखिएगा कि मेकिंग लॉक्स का था। अगला प्रश्न देखिए आप, सभी प्रश्नों के एकदम याद कर लीजिए, यही पेपर में आपके देखने के लिए मिलेगा। अगला प्रश्न देखिए, at Iping where did Griffin stay, यानी ग्रिफिन कहाँ पे रुका था? आपको बताना है कि जो ग्रिफिन था कहाँ पे रुका था? इन ए होटल में था, इन ए चर्च में था, इन ए हट में था, या इन ए इन में था। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा? आप सभी बुक पढ़े होंगे तो आपको याद होगा कि ग्रिफिन कहाँ पे रुका था, तो यहाँ पे था इन ए इन था। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, He is a honesty official. यहाँ पे आपके ये ग्रामर से कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, एक दो क्वेश्चन आपको ग्रामर से देखने के लिए मिलेगा। देखिए he is a honest official, यहाँ पे वन होगा, एट होगा, इन होगा, एन होगा। यहाँ पे आपको आर्टिकल भरना है कि ए, एन, ए या वन में से क्या होगा। ये देखिए जब ऑनेस्ट रहता है तो आप सभी को पता है कि ऑनेस्ट को कैसे पढ़ा जाता है, ऑनेस्ट पढ़ा जाता है, ऑनेस्ट पढ़ा जाता है। यहाँ पे ये क्या है आपका स्वर है, और स्वर से पहले एक का अंग्रेजी क्या लगता है, एन लगता है। आप सभी को पता होगा यहाँ पे क्या लगेगा, एन लगेगा, इसे याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा आपसे पूछेगा आवर से पहले क्या लगेगा, आवर से, तो इसके पहले देखिए आवर पढ़ा जा रहा है ना, इसे भी याद रखिएगा आवर, तो इससे पहले एन लगता है। तो ये दो तीन शब्द जो है इसके पहले क्या लगता है आपका, एन लगता है, इसे याद जरूर आप रखिए। अगला देखिए ही इज़ यूरोपियन. अब देखिए यूरोपियन को पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, यूरोपियन। अब देखिए किससे स्टार्ट हो रहा है आपका, व्यंजक से स्टार्ट हो रहा है, या से स्टार्ट हो रहा है। इससे पहले आपका क्या लगा, एक एक अंग्रेजी ए लगेगा, क्या लगेगा, ए। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको जरूर याद रखिएगा, ये बहुत पेपर में आपके देता है ये प्रश्न। अब यहाँ पे अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर का कि where did Rajveer and Pranjol study, यानी कि राजवीर और प्रेंजोल जो था, जो थे ये कहाँ पे अपनी स्टडी कर रहे थे, ये कर रहे थे आपके अपने दिल्ली में। आप सभी को ये बुक से दिया है क्वेश्चन, इसे आप जरूर याद रखिए कि राजवीर एंड प्रेंजोल जो स्टडी कर रहे थे कहाँ पे थे, दिल्ली में कर रहे थे। अगला देखिए which river flowers, uh, flows through Coorg district, यानी कि जो कुर्ग डिस्ट्रिक्ट था उसमें से कौन सी नदी बह रही थी। यहाँ पे हो जाएगा कि जो कुर्ग है उस कुर्ग डिस्ट्रिक्ट जो है, जो जिला है, उसमें से कौन सी नदी बह रही थी। तो देखिए गंगा, टूना, अ, महानदी और यहाँ पे कावेरी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कावेरी। यानी कि कुर्ग जो डिस्ट्रिक्ट था उससे कावेरी नदी बह रही थी। तो इन सभी प्रश्नों को याद रखिएगा, बीस बहुविकल्पी प्रश्न आपको बताए हैं। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है सेक्शन बी। आपको सेक्शन बी के प्रश्नों का आंसर देने का बहुत जब सबसे अच्छा ट्रिक बताने वाले हैं, इसको आप जरूर देखिए। देखिए आपको प्रश्न का आंसर कैसे लिखना है। देखिए इक्कीस नंबर का, read the following passage carefully and answers the question that follow, यानी कि यहाँ पे पैराग्राफ दिया है, इस पैराग्राफ को पढ़िए। पढ़ने के बाद इससे संबंधित आपसे चार प्रश्न पूछा गया है और ये प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का, टोटल ये आठ नंबर का प्रश्न है। अब देखिए आपके सामने पहले इस पैराग्राफ को यहाँ से लेके यहाँ तक ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद देखिए आपको इसका आंसर कैसे निकालना है, सभी प्रश्नों को आपका आंसर निकाल के बताते हैं। देखिए what is the quality of Coorg people, मान लीजिए इसका आपको अर्थ नहीं आ रहा है, फिर भी आप इसका आंसर बहुत सटीक तरीका से लिख लेंगे। देखिए आप आंसर कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ कुर्ग पीपुल लिखा है ना, अब इस पैराग्राफ में कुर्ग पीपुल खोजिएगा है दिया कहाँ पे है। देखिए यहाँ पे पढ़ते चलाएंगे, यहाँ पीपुल ऑफ कुर्ग दिया है ना। अब यहाँ से इसका पहले का आंसर लिखिएगा, यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा और यहाँ तक पूरा लिख दीजिएगा, आपका आंसर एकदम सटीक हो जाएगा। आपको पूरे इस पर दो नंबर मिलेंगे, एक नंबर भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे what is quality of Coorg, यानी कुर्ग पीपुल के जो लोग थे उसकी विशेषताएं क्या थी, तो कौन सी विशेषताएं थी, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप लिख दीजिएगा। ठीक है, आप लिख देंगे, इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, आप इसका आंसर नहीं भी जा रहे हैं तब भी देखिए आप कितना आसानी से इसका आंसर निकालेंगे। What is the traditional dress of को कोदावस, यानी कोदावस का ड्रेस के बारे में ट्रेडिशनल ड्रेस क्या था इसके बारे में बताना है। तो देखिए आपको क्या पकड़ना है, अब ड्रेस ये पकड़ना है कोडावस कहाँ पे दिया है। तो आप इस पैराग्राफ को देखिए यहाँ से पढ़ते चले आएंगे और कोदावस खोजते चले आएंगे। देखिए यहाँ से पढ़ते चले आइएगा और पढ़ते पढ़ते देखिए जब आप आएंगे नीचे ना तो आपको देखिए ट्रेडिशनल मिला, ट्रेडिशनल मैरिज एंड रैली। अब यहाँ पे देखिए खोजेंगे आप, क्या खोजना है आपको, कोदावस। देखिए यहाँ पे मिल रहा है कोदावस। तो आपको क्या करना है, इसका आंसर लिखने के लिए आप यहाँ से इसको उठाइएगा यहाँ से और यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा आंसर लिख दीजिएगा। इसका आंसर आपका फुल हो जाएगा, आपको पूरे नंबर दो नंबर मिलेगा, एक नंबर भी इस प्रश्न पे आपका कटने वाला नहीं है। समझ में आ गया हो कैसे लिखना है। अगला देखिए, where did a party of Alexander army settle. अब अलेक्जेंडर आर्मी सेटल खोजना है, ये दिया कहाँ पे है, तो देखिए आप जब खोजेंगे तो आपको देखिए यहीं पे मिल जाएगा अलेक्जेंडर आर्मी। अब इसका आंसर लिखना है तो आप यहाँ से उठाइएगा और यहाँ तक लिख दीजिएगा। क्या करना है, यहाँ से उठाना और ये पैराग्राफ यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा धम लिख देंगे, आपका तीसरा का आंसर पूरा हो जाएगा। तो आप इन शब्दों को पकड़ना है, पकड़ के इस पैराग्राफ में खोजना है, जहाँ पे मिलेगा उस पैराग्राफ को यहाँ पे लिख देंगे, उसी का आंसर हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल तरीका से आप इसका आंसर लिख ले रहे हैं। अब देखिए आपका अगला प्रश्न पूछा गया है कि which word in the passage means opposite to a like. A like का अपोजिट बताना है। तो देखिए ए लाइक मतलब होता है नापसंद करना, नापसंद का क्या हो जाएगा अपोजिट, यानी विपरीत शब्द जो हो जाता है पसंद करना, और पसंद करना का आप सभी को पता है क्या होता है, लाइक होता है। तो यहाँ से सिर्फ ए शब्द हटा देंगे तो यही इसका क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, तो लाइक इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह आपको इसका आंसर देना था। अब देखिए अगला बाईसवां नंबर का, अब जितने प्रश्न बताएंगे इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। देखिए write a applica-, an application to the principal of your college requesting him to grant your five days leave to attend your sister marriage. इस पे आपको एप्लीकेशन लिखने का तरीका आपको बताया है, जाके आप प्ले लिस्ट से ज़रूर देख लीजिएगा, आप उस एप्लीकेशन को आप ज़रूर तैयार कर लीजिए। या इसके अलावा write a letter to district magistrate to ban the use of loud speaker during the board examination, यानी बोर्ड एग्जामिनेशन पे आपको क्या करना है, बोर्ड एग्जामिनेशन के समय जो आप लाउड स्पीकर होता है तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को क्या करना है, एक लेटर लिखना है। इस पर आपको बोर्ड के यहाँ आपके half yearly एग्जाम में आने वाला है, इसको आप तैयार कर लीजिए। दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है। अगला देखिए, write a descriptive paragraph on use of mobile, यानी मोबाइल मोबाइल जो फ़ोन होता है उस पर आपको क्या करना है, एक एस्से लिखना है। क्या लिखना है आपको, एस्से, और इंग्लिश में एस्से लिखना है आपको ना, कि मोबाइल फ़ोन पर एस्से लिखना है, यही पैराग्राफ होता है, आपको मोबाइल फ़ोन पर लिखना है तो आप लिख लीजिएगा। इसके अलावा देखिए क्या दिया है, पॉल्यूशन पे आपको पैराग्राफ लिखना है। तो दोनों में से जिसका आंसर आपको आ रहा है उसका आंसर आप लिख सकते हैं। तो आप इस सभी प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। देखिए अगला प्रश्न चौबीस नंबर का है कि rewrite the following sentences by changing into indirect speech. चलिए इसको आपको बताते हैं। देखिए दो दो नंबर का दिया, यहाँ पे आपको बताते हैं। देखिए कैसे बदलेंगे। The teacher said to the student why are you not doing your phone और होमवर्क। देखिए इसका आपको बनाना है इनडायरेक्ट स्पीच। कैसे बनाएंगे इनडायरेक्ट, देखिए I N indirect speech कैसे बनाएंगे। यहाँ पे द टीचर लिखा है, द टीचर लिखिएगा। देखिए आप तरीका बताते, इसको एकदम तैयार कर लीजिए। द टीचर सेड टू को जब इंट्रोगेटिव रहता है तो आस्क्ड में बदलते हैं, asked, asked the students, the students, the students, comma inverted comma हटाने के लिए जो ये प्रश्नवाचक शब्द रहता है इसी को यहाँ पे लिख देते हैं, वाई लिख लीजिएगा, वाई हो गया आपका। अब वाई के बाद देखिए क्या करना है, अब यहाँ पे इसका सब्जेक्ट लगाना है, यू है ना, तो यू आपका जो बदलता है किसके अनुसार, इसके ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है। तो यहाँ पे क्या स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के अनुसार क्या हो जाएगा बहुवचन के रूप में, दे हो जाएगा। दे के बाद आर का क्या हो जाएगा, वियर हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे, वियर हो जाएगा। देखिए वियर हो जाएगा। फिर इसके बाद नाट है तो नाट रहेगा आपका, ठीक। देखिए नाट के बाद अब देखिए यहाँ पे डूइंग है तो डूइंग रहेगा ही आपका। अब योर जो चेंज होता है स्टूडेंट के अनुसार तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देम हो जाएगा। देम नहीं होगा, दियर होगा। क्या हो जाएगा आपका, दियर होगा। होमवर्क है तो होमवर्क हो जाएगा, होम वर्क, ठीक। ये हो जाएगा आपके indirect speech. The teacher ask the students why they were not doing their homework, ये हो गया इसका इनडायरेक्ट स्पीच। इस तरह आपको चेंज करना है। अगला प्रश्न देखिए, change the following into passive voice, यानी कि देखिए आपको बनाना है कि did you write a letter, ये एक्टिव वॉइस में दिया है, पैसिव बनाना है। देखिए कैसे पैसिव बनाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे देखिए पैसिव इसका कैसे बनाएंगे, did you write a letter, तो यहाँ पे पता है कि आपको सहायक क्रिया क्या लग जाता है, ए लेटर आपका ऑब्जेक्ट, इसके अनुसार यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाज हो जाएगा, वाज ए लेटर, वाज ए लेटर, इसका थर्ड फॉर्म लगता है, आप सभी को पता है कि was a letter writing, written हो जाएगा ना, क्या हो जाएगा, रिटेन, राइट रोट रिटेन होता है, और बाई करके क्या हो जाएगा, यू का यू हो जाएगा, और लास्ट में आपका इंट्रोगेटिव चिन्ह रहेगा। तो was a letter written by you, इस तरह क्या हो जाता है आपका, ये बदल जाता है। अगला देखिए, are you coming to school with your brother he said. इसको किसमें बदलना, पंक्चुएशन लगाना है। देखिए पंक्चुएशन कैसे लगाएंगे, यहाँ पे ये इन्वर्टेड कामा लगा दीजिए कि are you coming to school with your brother, यहाँ पे इन्वर्टेड कामा और यहाँ पे कामा लगा दीजिएगा और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। देखिए यहाँ पे लिख के आपको बता देते हैं, आपको पूरा एकदम समझ में आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम लिखते हैं, लिख के बता देते हैं आपको पंक्चुएशन कैसे लगाया जाता है। यहाँ पे लगाइए कामा, यहाँ पे लगाइए are you coming to school, school with your brother, ठीक, यहाँ तक लिखिए। अब यहाँ पे लगाइए, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, इसलिए कि देखिए ये प्रश्नवाचक है ना, यहाँ से आर से प्रारंभ हुआ तो क्वेश्चन मार्क लगेगा, यहाँ पे कामा इन्वर्टेड कामा लगा दीजिएगा इस तरह। और यहाँ पे देखिए क्या है आपका, फिर इसके बाद है कि he said है ना, यहाँ पे लास्ट में he said लगा दीजिएगा, he said. इतना ही आपको केवल लिखना था, इतना लिखेंगे तो आपको पूरा दो नंबर इस पर मिल जाएगा। ये था आपका पंक्चुएशन के। देखिए पंक्चुएशन कैसे लगाना आपको समझा दी, इसको आप जरूर तैयार कर लीजिए। आपके पेपर में यहाँ तक कि half yearly के साथ में बोर्ड एग्जाम में भी ऐसे ही आपको प्रश्न देखने के लिए मिलता है। अगला देखिए, translate the following into English. English में इसको ट्रांसलेट करना है, इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिएगा कि इसको इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न जो है आपका, यहाँ जितने प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को देख के आप एक बार तैयार कर लीजिए। Answer any one of the following in above sixty word, यानी कि ये सभी आपके बुक के प्रश्न हैं। जैसे देखिए, why was the young seagull afraid of flying, यानी कि इसमें क्या करना है, इसका इंग्लिश में आपको क्या करना है, क्वेश्चन का आंसर देना है। यह सभी आपके बुक के क्वेश्चन है, आप इन सभी प्रश्नों को देख सकते हैं। अगला देखिए, आंसर द फॉलोइंग इन तीस से चालीस वर्ड में देना। ईच, ईच मतलब मैं दो दो प्रश्न आपसे पूछे गए हैं, इन दोनों में से किसी एक का ही आपको क्या करना है, आंसर देना है। जैसे how did Lencho react after counting the money, ठीक है, तो इसके बारे में क्या करना है, आपको अपने शब्दों में आंसर देना है। अगला देखिए, write four lines from any poem described in your syllabus, यानी आपको जो पोएम चार लाइन के याद है उस चार लाइन के पोएम को आपको लिखना रहता है, उस पोएम को जरूर आप याद रख लीजिएगा, आपके पोएम आपके आता है। अगला देखिए अट्ठाईस नंबर का, Write the central idea of any one of the following, आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है, जैसे dust of snow, Amanda. तो सेंट्रल आइडिया को आप जरूर तैयार कर लीजिए, आपके पेपर में डस्ट ऑफ स्नो जरूर तैयार कर लीजिए, आपके टाइगर ऑफ टाइगर वाला चैप्टर याद कर लीजिए या डस्ट ऑफ स्नो का सेंट्रल आइडिया याद कर लीजिए, आपके पेपर में हंड्रेड परसेंटेज ये आएगा ही आएगा। अगला देखिए, answer any one of the following into about तीस से चालीस वर्ड्स में आपको क्या करना है, ये बुक से आपसे सवाल पूछा गया है, इसका आंसर आपको देना है। जैसे why did Mrs Pumphrey make a frantic call to Mister Herod ना, तो देखिए यहाँ से इसमें और इसमें इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना रहेगा। अगला प्रश्न देख के तैयार कर लीजिए आप, answer any one of the following into about sixty words, ये चार नंबर का रहेगा। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, who was Griffin, how did he take revenge on his landlord, ठीक है, ये प्रश्न है, दोनों प्रश्नों में से किसी एक का ही आपको आंसर देना है। ये था आपका हाफ ईयरली का संपूर्ण पेपर, आपकी ग्रामर, यहाँ तक बहुविकल्पी सभी प्रश्नों को बताएं और सभी प्रश्नों को बताएं, जितने भी प्रश्न बताएं इन सभी को आप तैयार कर लीजिए। आपके अर्धवार्षिक पेपर में यही सब प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। इसके साथ में ये प्रश्न आपके अर्धवार्षिक के साथ साथ आपके बोर्ड के एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न आपके आने वाले हैं, तो सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें।